लास्ट पार्ट में हमने देखा था कि उस डीमन ने अपने थाउजेंड ऑफ फ्लावर का यूज करके डूजी पर अटैक कर दिया था और इसके बाद वो कहता है कि मैं तुमको मारने के बाद उस लेडी को भी नहीं छोड़ूंगा। जो सुनकर डूजी दोबारा से गुस्सा हो जाता है और इसके बाद वो कहता है कि वो जो लड़की है वो लॉन्ग की काफी ज्यादा पसंदीदा है, तो मैं तुमको उसको मारने नहीं दूंगा। और वो दोबारा से अपने पावरफुल अटैक को रेडी कर लेता है और आगे बढ़ना स्टार्ट कर देता है। जहाँ पर हमें डीमन को दिखाया जाता है जो कि अपने फ्लावर का यूज करके उसको रोकना स्टार्ट कर देता है। पर हमें डूजी को दिखाया जाता है जो कि अपने अटैक का यूज करके उसके सारे फ्लावर को डिस्ट्रॉय कर रहा था और वो काफी तेजी के साथ में आगे बढ़ रहा था। जहां पर हमें डीमन को दिखाया जाता है जो कि यह देखकर काफी ज्यादा हैरान हो चुका था। पर हमें डूजी को दिखाया जाता है जिसने उसके सारे अटैक को डिस्ट्रॉय कर दिया था और इसके बाद वो आगे बढ़ता है और इसके बाद वो अपने स्वॉर्ड का यूज करके उसके दिल पर अटैक कर देता है। जहां पर हमें उस डीमन को दिखाया जाता है जिसकी इसकी वजह से हालत काफी ज्यादा खराब हो जाती है और वो वहां पर मरने वाला था। पर इसके बाद वो अपने सील को एक्टिवेट कर देता है जिसकी वजह से उसकी पावर काफी ज्यादा बढ़ जाती है और इसकी वजह से वो काफी आसानी से उसके अटैक को रोक लेता है और इसके बाद वो डूजी को खुद से दूर कर देता है। और हमें दिखाया जाता है कि इसकी वजह से डूजी का जो स्वॉर्ड होता है वो चकनाचूर हो जाता है और साथ ही वहां पर काफी ज्यादा पावर भी रिलीज होता है। जहां पर हमें कार को दिखाया जाता है और वो भी चीज को नोटिस कर लेती है। साथ ही हमें डूजी को दिखाया जाता है जिसकी हालत काफी ज्यादा खराब हो चुकी थी और वो जमीन पर आकर गिर जाता है। और साथ ही हमें दिखाया जाता है कि डूजी वहां पर शांत हो चुका था। अगले सीन में हमें उस डीमन को दिखाया जाता है जो कि नीचे आ चुका था और इसके बाद वो डूजी की तारीफें करना स्टार्ट कर देता है और इसके बाद वो कहता है कि सच में तुम्हारी पावर काफी ज्यादा है क्योंकि तुमने मुझे इतना ज्यादा मजबूर कर दिया कि मुझे अपने सील को भी हटाना पड़ा। और इसके बाद वो आगे बढ़ने लगता है और इसके बाद वो कहता है कि आज तो मैं तुमको खाकर ही रहूंगा क्योंकि अगर मैंने तुमको खा लिया तो इसकी वजह से मेरी पावर काफी ज्यादा बढ़ जाएगी और मेरे फ्लावर भी काफी ज्यादा पावरफुल हो जाएंगे जिसकी वजह से मुझे कोई भी नहीं हरा पाएगा। और इसके बाद वो आगे बढ़ता है और इसके बाद वो डूजी को पकड़ लेता है और इसके बाद वो डूजी को खाने वाला था, पर तभी वहां पर कार आ जाती है और वो उसको रोक देती है और इसके बाद वो अपने नाइफ का यूज करके उस पर अटैक कर देती है। जहां पर हमें डीमन को दिखाया जाता है जो कि उसके अटैक को नहीं रोक पाता और वो काफी ज्यादा दूर जाकर गिरता है। अगले सीन में हमें डूजी को दिखाया जाता है जिसकी हालत काफी ज्यादा खराब हो चुकी थी और वो नीचे गिरने वाला था, पर हमें कार को दिखाया जाता है जो कि उसको संभाल लेती है और इसके बाद वो उसको नीचे लेटा देती है और वो इसकी वजह से काफी ज्यादा परेशान हो चुकी थी। और इसके बाद वो उससे उसके हालात के बारे में पूछती है, जहां पर हमें डूजी को दिखाया जाता है जो कि उसको परेशान होने से मना करता है। और इसके बाद वो उसके कान में कुछ बताता है जो कि उस डीमन के कमजोरी के बारे में था और वो इतना बताने के बाद वहीं पर मारा जाता है, जो देखकर कायर भी काफी ज्यादा शौक हो चुकी थी और इसके बाद वो उसके आंख को बंद कर देती है और वो इसकी वजह से उस डीमन पर काफी ज्यादा गुस्सा कर रही थी। अगले सीन में हमें उस डीमन को दिखाया जाता है जो कि इसकी वजह से काफी ज्यादा हैरान हो चुका था और इसके बाद वो कहता है कि इस लड़के ने तुमको बचाने के लिए अपने जान को दे दिया, पर तुम कितनी बड़ी पागल हो जो कि तुम खुद ही मेरे हाथों से मरने के लिए आ गई। और इसके बाद वो दोबारा से अपने क्लो को रेडी कर लेता है और इसके बाद वो उसके साथ में फाइट करने के लिए रेडी हो जाता है। पर हमें कार को दिखाया जाता है और वो भी इसकी वजह से काफी ज्यादा गुस्सा हो चुकी थी और वो काफी तेजी के साथ में आगे बढ़ती है और इसके बाद वो उस पर अटैक करना स्टार्ट कर देती है, जहां पर वो डीमन कार के स्पीड को देख भी नहीं पाता और कार उसको काफी आसानी से घायल कर देती है। वो डीमन कार पर अटैक करने की कोशिश करता है पर कार काफी आसानी से उसके अटैक से बच जाती है। अगले सीन में हमें उस डीमन को दिखाया जाता है जो कि इसकी वजह से काफी ज्यादा हैरान हो चुका था और इसके बाद वो कहता है कि सच में तुम काफी ज्यादा पावरफुल हो और इसके बाद वो अपने जख्मों को हील करने की कोशिश करता है पर अब की बार उसके जख्म हील नहीं हो रहे थे, जो देखकर वो डीमन काफी ज्यादा हैरान हो चुका था पर वो हार नहीं मानता और इसके बाद वो आगे बढ़ता है और इसके बाद वो अपने फ्लावर्स का यूज करके कार पर अटैक करना स्टार्ट कर देता है। पर हमें कार को दिखाया जाता है जो कि अपने स्पीड का यूज करके उसके सारे अटैक से बच रही थी और वह काफी तेजी के साथ में उसके पीछे आ जाती है और इसके बाद वो अपने नाइफ का यूज करके उसके शरीर के आर पार कर देती है। पर हमें डीमन को दिखाया जाता है जो कि अभी भी काफी ज्यादा खुश हो रहा था और उसको ऐसा लग रहा था कि जैसे वो दोबारा से अपने जख्मों को हील कर सकता है और इसके बाद वो दोबारा से अपने जख्मों को हील करने की कोशिश करता है पर वो अपने जख्मों को हील नहीं कर पाता और वो इसकी वजह से काफी ज्यादा गुस्सा करना स्टार्ट कर देता है। इसके बाद हमें पास्ट का सीन दिखाया जाता है जहां पर डूजी ने उसके कमजोरी के बारे में बताया था और वो बताता है कि मैंने उसके कमजोरी के बारे में पता लगा लिया है और मैंने उसके ऐसी जगह पर वार कर दिया है जिसकी वजह से वो अपने जख्मों को हील नहीं कर पाएगा और तुम काफी आसानी से उसको मार पाओगी। और कार इसके लिए डूजी को thanks बोलती है और इसके बाद वो वहां पर अपने सेंट नाइफ को निकाल लेती है और इसके बाद वो उस पर अटैक करने के लिए रेडी हो जाती है, जहां पर हमें उस डीमन को दिखाया जाता है और वो भी वहां पर अपने स्पिरिचुअल बॉडी को समन कर लेता है और वो कार पर अटैक करने के लिए रेडी हो चुका था और वो अपने एक बहुत ही पावरफुल अटैक का यूज करके कार पर अटैक कर देता है। पर हमें कार को दिखाया जाता है जिसको इससे घंटा भी फर्क नहीं पड़ता और इसके बाद वो अपने नाइफ का यूज करके उस पर अटैक कर देती है और वो काफी आसानी से उसके अटैक को डिस्ट्रॉय कर देती है और इसके बाद वो अपने अटैक का यूज करके उस पर अटैक कर देती है और वो अटैक सीधा जाकर उससे लगता है जिसकी वजह से वो डीमन वहीं पर मारा जाता है और इसकी वजह से वहां पर काफी ज्यादा पावर रिलीज होती है। अगले सीन में हमें कार को दिखाया जाता है जो कि अभी नीचे आती ही है, पर तभी वहां पर एक बंदा आ जाता है जिसने वहां पर एक वॉरियर को मार दिया था और वो उसके सामने फेंक देता है। पर तभी अचानक से वहां पर एक और बंदा आ जाता है और इसके बाद वो उससे कहता है कि अभी तक तुमने इसको नहीं मारा है और इसके बाद वो कहता है कि मैंने तो अपने टारगेट को कब का मार दिया है और साथ ही धीरे धीरे करके वहां पर और भी बाकी डीमंस आ जाते हैं। अगले सीन में हमें दोनों प्रिंसेस को दिखाया जाता है जो कि वहां पर आ चुकी थी जहाँ पर हमें रेड प्रिंसेस को दिखाया जाता है जो कि काफी ज्यादा बोर हो रही थी। तभी एक डीमन आगे बढ़ता है और इसके बाद वो उसको आंखें देता है खेलने के लिए। पर हमें प्रिंसेस को दिखाया जाता है जो कि इसकी वजह से काफी ज्यादा गुस्सा हो जाती है और इसके बाद वो उसको रैपर चपका देती है। वो डीमन कहता है कि अगर आपको ये आंखें पसंद नहीं आई है तो मैं आपको दूसरी आंखें दे सकता हूँ। तभी उसकी नजर कार के ऊपर जाती है और उसको कार की आंखें काफी ज्यादा पसंद आती है। अगले सीन में हमें हाउसियन को दिखाया जाता है जो कि टेलीपोर्ट होकर किसी जगह पर आ चुका था और वह काफी तेजी के साथ में नीचे गिर रहा था, जो देखकर वो भी काफी ज्यादा हैरान हो चुका था। और इसके बाद वो कहता है कि आखिर ये कौन सी जगह है। पर तभी अचानक से वहाँ पर उसके सारे साथी भी आ जाते हैं। पर तभी अचानक से हाउसियान को वहाँ पर किसी की आवाज आती है और इसके बाद वो अपने सामने देखता है तो हमें वहाँ पर एक छोटी सी लड़की को दिखाया जाता है जो कि हाउचन से कहती है कि सन ऑफ लाइट, मैं तुमसे एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ। अगले सीन में हमें कार को दिखाया जाता है जो कि वहाँ पर अपने काफी सारे स्पिरिचुअल बॉडी को बना लेती है और इसके बाद वो अपने स्पिरिचुअल बॉडी का यूज करके उन सभी बंदों पर अटैक कर देती है। पर तभी अचानक से वहाँ पर कुछ होता है और उसकी जो स्पिरिचुअल बॉडी होती है वो दोबारा से कार के अंदर घुसना स्टार्ट हो जाती है, जो देखकर कार भी काफी ज्यादा हैरान हो चुकी थी। और इसके बाद वो कहती है कि आखिर ये कैसे हो सकता है। तभी वहाँ पर एंजेलिक डीमन आ जाता है और इसके बाद वो कहता है कि ये सारी चीजें मैं कंट्रोल कर रहा हूँ। और साथ ही हमें दिखाया जाता है कि वहाँ पर क्राउन प्रिंस भी आ चुका था, जहाँ पर हमें वहाँ पर मौजूद बंदों को दिखाया जाता है जो कि क्राउन प्रिंस को देखकर काफी ज्यादा खुश हो चुके थे। क्राउन प्रिंस उन सभी को ऑर्डर देता है और कार को मार देने को बोलता है, जो सुनकर वो सभी आगे बढ़ते हैं और कार पर अटैक कर देते हैं। पर तभी अचानक से कार वहां से टेलीपोर्ट हो जाती है, जो देखकर वो डीमन काफी ज्यादा हैरान हो चुके थे। अगले सीन में हमें कार को दिखाया जाता है जो कि हाउचन के पास में आ चुकी थी, साथ ही वहां पर फैंग भी आ चुका था। हाउसियान ये सब देखकर काफी ज्यादा हैरान हो चुका था और इसके बाद वो नेचर की देवी से पूछता है कि आखिर मेरे बाकी दोस्त यहाँ पर क्यों नहीं आए हैं। जहाँ पर हमें नेचर की देवी को दिखाया जाता है जो कि हाउसियान को बताती है कि तुम्हारे बाकी जो दोस्त है वो मारे जा चुके हैं, जो सुनकर हाउसियान काफी ज्यादा गुस्सा करना स्टार्ट कर देता है और इसके बाद वो डूजी के साथ में बिताए हुए पलों को याद करना स्टार्ट कर देता है। पर हमें कार को दिखाया जाता है जो कि उसको शांत करा देती है। नेचर की देवी हाउसियान को बताती है कि यहाँ पर जितने भी डीमन आए हैं वो सभी यहाँ पर स्पिरिचुअल फर्नेस को लेने के लिए नहीं आए हैं। और इसके बाद वो बताती है कि वो सभी यहाँ पर तुम सभी को मारने के लिए आए हैं और अगर तुम सभी यहाँ पर मारे जाते हो तो ये जो सपनों का स्वर्ग है वो अपवित्र हो जाएगा और इसकी वजह से मैं उसके सामने आ जाऊंगी और वह काफी आसानी से मुझको कैप्चर कर लेगा, जिसके बाद पूरा सपनों का स्वर्ग उसके कंट्रोल में चला जाएगा। साथ ही हमें क्राउन प्रिंस को दिखाया जाता है और वो भी इसके बारे में अपने साथियों को बता रहा था। नेचर की देवी हाउसियान को मदद करने को बोलती है और उन सभी डीमंस को रोकने को बोलती है। तो चलिए मिलते हैं अगले एपिसोड में।